नमस्ते भाई लोग, तो कैसे हो आजकल? स्वागत है हमारे चैनल Vicky's BLUEBIRD में। तो सबसे पहली बात तो Subscribe करना ना भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो भाई आज की वीडियो में हम करेंगे Minecraft Survival का चौथा एपिसोड, जिसमें हम करेंगे कुछ एडवेंचर। एडवेंचर माने क्या? तो भाई आज के एपिसोड में हम घूमेंगे फिरेंगे, ऐश करेंगे और क्या। तो भाई चलिए सबसे पहले तो कुछ आर्मर रेडी कर लिया हमने, और भाई हम पे कुछ भी वुड नहीं था तो हमने लिया बाहर वुड काटने। तो भाई वुड्स का हमने लॉग बनाया, लॉग का प्लैंक्स बनाया, मतलब पेड़ काटने से मिलता है लॉग, लॉग को क्राफ्ट करने से मिलता है प्लैंक्स। तो भाई बराबर एक स्टैक हमने प्लैंक्स कलेक्ट किया, एक स्टैक मतलब होता है 64। तो भाई टोटल 15 लॉग से बनता है 64 प्लैंक्स। तो भाई उसको बना लिया हमने एग्जैक्ट 64 और वापस घर के अंदर चले गए। कुछ शील्ड, तलवार, पिकैक्स और एक्स मतलब बकेट हो गया, फिर टॉर्च हो गया, जो भी नेसेसरी सामान होता है Minecraft के अंदर सब कुछ बना लिया हमने। मस्त फुल शक्तिमान बन के रेडी हो गया, मतलब सारे सामान के साथ। जैसे डोरेमोन को पॉकेट होता है ना, उसके जैसे हमने सब भर लिया पता नहीं कहाँ पर। फिर भर के हम निकले भाई अपना एपिसोड शुरू करने के लिए। लेकिन हमने सोचा क्यों ना अपने घर का सामान भी ले जाए, तो भी उसको भी तोड़ दिया, और क्राफ्टिंग टेबल को भी टेबल को भी तोड़ दिया। और भाई हमारा घर बना है लावा पिट के ऊपर, तो भाई ये मैं भूल चुका था और मैंने निकाला अपना डायमंड का पिकैक्स और निकालना शुरू कर दिया डायमंड का ऑब्सीडियन, मतलब ऑब्सीडियन। और वो निकला नहीं क्योंकि नीचे ही लावा था और नीचे चला गया। तो भाई चलिए शुरू करते हैं एडवेंचर। तो भाई ये चांद कैसा सुंदर है ना, वैसा है सुंदर हमारा चैनल, तो Subscribe करना ना भूलना। तो भाई एक शुभारंभ करते हैं इस बकरी को मार के, तो भाई शुभारंभ हो जा। तो फिर हमने कुछ खाना मतलब व्यवस्था कर लिया अपना खाने का। तो एक फूल को फेंक के हमने खाना उठा लिया। और भाई देखो कितना सुंदर चांद है, चांद के लिए एक लाइक कर दो भाई, कम से कम चांद के लिए करो, हमारे लिए ना सही। तो भाई ऐसे चलते चलते हमको बहुत सारे ज़ॉम्बी दिखे, और भाई ज़ॉम्बी ने मतलब आखिरकार मेरे को मार ही दिया भाई साहब। और मेरे को मतलब हंग्रीनेस का कुछ पॉइजन दे के चला गया। 10-15 सेकेंड वैसे मैं पॉइजनस था क्योंकि मेरे को हंग्रीनेस लगने वाला था। और भाई लगता ही लगते हमको दिखा एक गांव, तो भाई भागते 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 मतलब भागते ही भागते भागते ही भागते, तो वह ऐसे करके ज़ॉम्बीज़ के पीछा छुड़ा के हम भागे गांव के अंदर। तो भाई गांव के अंदर एक घर दिखा, तो उसके अंदर जाके हमने अपना बिस्तर पकड़ लिया सोने के लिए, क्योंकि ज़ॉम्बी से बच सकते हैं सोने से ही और किसी से नहीं। तो भाई सोने के बाद हम उठे सुबह और भाई निकले कुछ रूमिंग करने के लिए। और भाई हमको एक ट्रेड मिला जिसमें हमको 20 मतलब बीटरूट निकाल के देने से मिलेगा एक एमरल्ड। तो भाई पिछले बार अपने देखा होगा मेरे चेस्ट में टोटल 16 एमरल्ड था, वो वैसे ही इसी घर से मतलब इसी विलेज से मैंने निकाल के लाया था।
और वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, एक्चुअली रिकॉर्ड हो गया था और वो मतलब डिलीट भी हो गया था, पता नहीं कैसे। और भाई मेरे पे कुछ कैरेट था तो मैंने इन पिक्स को खिला दिया और भाई ये लोग करके बैठ गए अपने बच्चे। तो भाई इसका बच्चा पैदा होके आ गया और भाई कुछ सात कैरेट बचे थे तो मैंने इस बच्चे को भी खिला दिया, मतलब सब खुश रहो भाई। तो भाई हम, हमारे पास ना बचा कोई कैरेट, ना ही बचा कोई बीटरूट, तो निकल गए वहाँ से। तो भाई सबसे पहली बात तो यार हेबेल मतलब बहुत अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि उससे बनता है वीट और वीट से बनता है ब्रेड, जो भाई बहुत टेस्टी होता है। मेरे को तो बहुत अच्छा लगता है ब्रेड, तो भाई आपको भी ब्रेड अच्छा लगता है तो कमेंट कर देना। और भाई इस वीडियो में हमने एक हिडन वर्ड छुपाया, अगर आपको वो वर्ड दिखता है तो भाई उसको कमेंट में बोल देना, और जिस चीज़ को भी दिखता है उसका कमेंट हम नेक्स्ट वीडियो में शाउट आउट कर देंगे। तो चलिए भाई कंटिन्यू करते हैं। तो भाई हमने उस वीट का जो बेल था, मतलब हे बेल बोलते हैं उसको, उसको उठाने के बाद उस तरफ गए तो वहाँ पर दो घर थे, उसको लूटने के बाद हमें मिला कुछ भी नहीं। तो हम वहाँ से कूदे और एक और घर के ऊपर मतलब वापस आ गिरे। तो भाई उसको मतलब पिकाक्स के खोद के नीचे चला गया और भाई वहीं पर हमको मिला क्राफ्टिंग टेबल, और उस क्राफ्टिंग टेबल में देखो कैसे जादू दिखाते हैं हमको। तो भाई सबसे पहले उसमें क्राफ्टिंग टेबल में डालो है का बेल, तो भाई क्या निकाल दिया मैंने, है बेल डालने पे मिलता है वीट। और भाई देखो एक है बेल देता है शायद नौ वीट देता है, तो भाई कितने सारे वीट मिल गए समझ लो तुम अपने आप। तो अभी भी मेरे पे एट है बेल बनने जितना वीट है हम पे, तो उस वीट का हम बनाएंगे ब्रेड, क्योंकि भाई ब्रेड बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ज़्यादा हेल्थ देता है।
तो भाई टोटली हमने बनाया दस ब्रेड भाई, दस ब्रेड में हमने निकाला एक और खा लिया, क्योंकि हमारा पेट भी थोड़ा खाली था और हमारा हेल्थ भी। तो भाई हमने उसको खाने के बाद निकल गए इस गांव को आखिरी बार टाटा बाय बाय बोलने के बाद। तो भाई हम पे दो रास्ता था जाने के लिए, एक था राइट में और एक था लेफ्ट में। वैसे लेफ्ट में था सैंड वाला रास्ता और राइट में था फॉरेस्ट वाला। तो भाई मेरे को मतलब फॉरेस्ट मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं, क्योंकि भाई ज़ॉम्बीज़ छुपे छुपे बैठते हैं, मतलब फ्लैंक फ्लैंक करके मारते हैं भाई, पबजी में मारते चलते हैं भाई। यहाँ पर तो कुछ भी नहीं दिखता भाई, कहाँ से मारते स्केलेटन्स पता नहीं, मतलब मेरे को नहीं लड़ना था उनसे। तो भाई मैं चला लेफ्ट के रास्ते में सैंड से।
2,000 years later.
सो गाइस घंटों तक चलने के बाद हमको मिला क्या, तो हमको मिला भाई एक Pyramid. वाह भाई क्या बात है, Minecraft में आ गया Pyramid. तो भाई मेरे को कभी देखा नहीं था Pyramid, हाँ यूट्यूबर्स को देखा था इस पॉइंट को, मतलब यहाँ पर जो बीच में है ना इस चीज़ को देखा था, लेकिन ये इस चीज़, ये जो चीज़ है इसके अंदर होता है मेरे को नहीं मालूम था। तो भाई जैसे यूट्यूबर्स कर, करते हैं बड़े बड़े, उसको बीच में निकाल के, क्योंकि नीचे ना एक प्रेशर प्लेट लगाया जिसके ऊपर अगर हमने प्रेशर डाला तो वो करेगा बूम भाम, क्योंकि उसके नीचे है टीएनटी। और भाई प्रेशर प्लेट एक्टिवेट करता है टीएनटी को और हमको कर देंगे बूम भाम। जो भी डायमंड था, जो भी आर्मर था, सभी गया भाड़ में। मतलब हम दो जाएंगे एक घंटे सफ़र पीछे जाएंगे, क्योंकि भाई हम स्पॉन वहाँ पर होंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर स्पॉन नहीं लगाया था। तो भाई हम सेफ्टी से मतलब यहाँ पर कुछ टेराकोटा है और भाई इसको नीचे ऐसे कोबल स्टोन लगा लगा के धीरे धीरे से नीचे गया, ऐसे जंप करके सुपरमैन वाली जंप, स्पाइडरमैन वाली जंप, सारे सारे जंप कर दिया। और फिर अपना पिकैक्स निकाल के ये वाला जो नीचे का है ना प्रेशर प्लेट, उसको निकाल दिया हमने, ताकि जो टीएनटी है वो फूटे नहीं और हमारा सामान जो है वो लूटे नहीं। तो भाई चेस्ट निकालने के बाद वह क्या मिला भाई, हमको मिला एक इंचेंटमेंट बुक और भाई डायमंड का हॉर्स का शील्ड, और हमको एक एमरल्ड भी मिला और टोटल भाई दो दो सैडल मिला। मैं कितना दिन से रो रहा था भाई, मेरे पे सैडल नहीं था। और भाई सैडल को छोड़ दो, हमको मिला दो दो एप्पल, मतलब गोल्डन एप्पल भाई बहुत रेयर होती है चीज़ें। उसके लिए टोटल हमको आठ गोल्डन गोल्ड का बार और एक एप्पल चाहिए होता है, तो भाई उसका वर्थ बहुत सारा है। तो हमको दो मतलब एन्चेंटमेंट बुक्स मिले, एक कुछ फ्लेम का था और एक बहुत सारे मतलब बेनिफिट्स वाला था। तो भाई उतना मालूम नहीं है भाई मेरे को एन्चेंटमेंट टेबल के बारे में, तो भाई आप सजेस्ट कर दो कि क्या करूँ मैं इस एन्चेंटमेंट बुक का।
तो भाई आखिरकार ऊपर आने के बाद देखा तो भाई बड़ा अंधेरा हो चुका है तो एक टॉर्च लगा के हमने कर दिया रोशनी। तो भाई ऐसे हमने मतलब एक्सप्लोर किया इस जगह को कि कहीं कोई और छुपा हुआ चेस्ट तो नहीं है मतलब कोई अंदर यहाँ पर आने से कोई भूत वूत तो नहीं पैदा होके आ जाते नया वाले जैसे कुछ और ही जैसे। तो भाई देखा तो बाहर रात हो चुका था तो इसीलिए अंधेरा आ चुका था। तो भाई हमने बेड लगा के नींद कर लिया शुरू और करते हैं आज की वीडियो के अंत। तो चलिए भाई बाय बाय टाटा।